हेलो बच्चों, कैसे हो? Myself Deepak Bhola, team physics CLC Sikar, आपका एक बार फिर से स्वागत है GURUNEETi के अंदर। ठीक है, GURUNEETi 2023 हमारा एक वो शानदार प्रोग्राम है जिसमें CLC टीम CLC टीम के अनुभवी शिक्षकों द्वारा आपके लिए एक ऐसे क्वेश्चन का कलेक्शन लिया गया है जिनके अंदर आपको एक शॉर्ट टाइम में, बहुत ही कम टाइम में आप जो NEET में क्वेश्चन आए हुए हैं उन सभी का बढ़िया तरीके से रिवीजन कर सकते हैं और उस टॉपिक के गो थ्रू हो सकते हैं। ठीक है, बहुत ही कम टाइम में आप देखें जितने वीडियोस आपके लिए अपलोड किए गए हैं GURUNEETi के, आप देखते हैं कोई भी वीडियो लगभग एक घंटे सवा घंटे के आसपास का वीडियो है। ठीक है, उसमें पूरे चैप्टर को कवर किया गया है। ठीक है, और कौन से क्वेश्चन यूज किए गए हैं इसमें जो पिछले 10 साल में एग्जाम में पूछे गए NEET के एग्जाम क्वेश्चंस। ठीक है, तो NEET में पिछले 10 साल में जितने भी क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए उन सभी क्वेश्चंस को एक्सप्लेन करते हुए थ्योरी को एक्सप्लेन किया गया है। ठीक है, जो इसके थ्रू ताकि आपको पता चले शॉर्ट टाइम में आप कैसे कर सकते हैं, पूरे चैप्टर को बहुत इजीली कवर कर सकते हैं। ठीक है, इसके GURUNEETi के थ्रू। तो बच्चों GURUNEETi में अब हम आज स्टार्ट करेंगे इसके अंदर ये जो इलेक्ट्रॉन ईएम वेव है, ईएम वेव वाला टॉपिक जो है पिछले क्लास में अपन ने इलेक्ट्रो एक तरह से इलेक्ट्रॉनिक्स को मतलब semiconductor and logic gates cover किया था। ठीक है, अब GURUNEETi 17 में, अब GURUNEETi 18 में हम यहाँ पे ईएम वेव वाले टॉपिक को कवर करेंगे। ईएम वेव भी एक अच्छा टॉपिक है, इसमें डेफिनेटली एग्जाम में एक क्वेश्चन जरूर आता है। ठीक है, किस तरह से क्वेश्चन आता है, काफी सिंपल सा क्वेश्चन है, तो हम वो स्टार्ट करने जा रहे हैं ईएम वेव के बारे में। देखिए ईएम वेव, ईएम वेव क्या बच्चों, ये एक ईएम वेव विद्युत चुंबकीय तरंग की बात कर रहे हैं। ठीक है, इसमें electric field and magnetic field, E vector and V vector आपस में परपेंडिकुलर ऑक्सीलेट होते हैं। ठीक है, जो कि वेलोसिटी के भी परपेंडिकुलर है। मींस जैसे कि अगर ईएम वेव एक्स डायरेक्शन के अलोंग प्रोपोगेट हो रही है, एक्स डायरेक्शन में जा रही है, तो ई वेक्टर के ऑक्सीलेशन मान लीजिए वाई डायरेक्शन में, तो बी वेक्टर के ऑक्सीलेशन जेड डायरेक्शन में होते हैं। ठीक है, इस तरह से यहाँ पे ईएम वेव का आगे प्रोपोगेशन होता है। Means V vector, E vector and E vector. ठीक है, V vector, B vector and E vector तीनों ही आपस में परपेंडिकुलर होते हैं। ठीक है, यहां बच्चों E vector and B vector आपस में परपेंडिकुलर है, लेकिन इनमें फेज डिफरेंस जीरो होता है। क्यों? क्योंकि दोनों एक साथ मैक्सिमम वैल्यू ऑब्टेन करते हैं, एक साथ जीरो पे आते हैं, फिर एक साथ मैक्सिमम पे आते हैं, एक साथ जीरो पे आते हैं। तो E vector and B vector में फेज डिफरेंस कितना है? जीरो। हाँ, direction of direction of vibration perpendicular है, ठीक है, ऑसिलेशन की डायरेक्शन परपेंडिकुलर है, लेकिन इनमें फेज डिफरेंस जीरो होता है। ठीक है, तो किस तरह से इन पे क्वेश्चन बनते हैं वही अपन देखने जा रहे हैं। देखिए <clears throat> ईएम वेव में वेवलेंथ के अकॉर्डिंग, वेवलेंथ के अकॉर्डिंग मतलब उसकी तरंग दैर्ध्य के अकॉर्डिंग हमने ईएम वेव को कई डिवाइड, कई पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। ठीक है, तो देखो वेवलेंथ के बढ़ते हुए ऑर्डर में देखें, वेवलेंथ को इंक्रीजिंग ऑर्डर में हमने इसके कौन कौन से पार्ट कर रखे हैं। देखिए सबसे पहले तो बच्चों यहाँ पे सबसे स्मॉलेस्ट वेवलेंथ होती है गामा की, ठीक है, गामा रेज की। ठीक है, गामा के बाद उससे बड़ी वेवलेंथ होती है एक्सरे की, गामा रेज से बड़ी वेवलेंथ एक्सरे की, एक्सरे से और आगे देखें ग्रेटर वेवलेंथ ये होती है यूवी रेज, ठीक है। यूवी रेज से और ग्रेटर वेवलेंथ ये होती है विजिबल लाइट, विजिबल लाइट, ठीक है। विजिबल लाइट से और ग्रेटर वेवलेंथ की अपन बात करें तो ये होती है इंफ्रारेड, इंफ्रारेड से और ग्रेटर वेवलेंथ ये होती है माइक्रोवेव, माइक्रोवेव, ठीक है। उससे और बड़ी वेवलेंथ पे आए हम देखते हैं ये होती है रेडियो वेव, रेडियो वेव, ठीक है, रेडियो वेव। रेडियो वेव से और बड़ी वेवलेंथ अपन बात करें ये होती है लॉन्ग वेव्स, लॉन्ग वेव्स, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे जितने भी वेव, जितने मतलब एक तरह से ईएम वेव है, उन ईएम वेव को अपन ने लैम्डा के अकॉर्डिंग डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। तो लैम्डा के इंक्रीजिंग ऑर्डर में ये इनकी वैल्यूज होती हैं, ठीक है। अब इन सभी की वेवलेंथ की वैल्यू क्या है वो हमें डायरेक्ट याद रखनी है। फिर भी यहां से अगर आपको ये सीक्वेंस भी पता है तो आप आराम से लगभग काफी सारे क्वेश्चंस अपन सॉल्व कर सकते हैं। देखिए जैसे कि यहाँ पे हम बात करें, हमसे पूछा गया है match the list one and list two, दोनों को मैच करना है कि कौन सी वेवलेंथ किसके अकॉर्डिंग होती है। तो चलो देखो ये जो एएम रेडियो वेव्स है, आप देखिए रेडियो वेव्स, तो radio waves, microwave, infrared and x-ray. X-ray की जो वेवलेंथ होती है लगभग एंगस्ट्रॉम ऑर्डर में होती है, ठीक है, एंगस्ट्रॉम ऑर्डर में, ठीक है। तो यहाँ पे एक्सरे के लिए तो हम देख रहे हैं किससे मैच हो रहा है, फर्स्ट से। एक्सरे की वेवलेंथ एंगस्ट्रॉम ऑर्डर में होती है, ये इससे मैच हो रहा है, ठीक है। तो एक्सरे, अब एक्सरे से बड़ी वेवलेंथ अपन देख रहे हैं किसकी है, यूवी रेज की, ठीक है। एक्सरे से बड़ी वेवलेंथ यूवी रेज की है, इसमें यूवी रेज तो है ही नहीं, अल्ट्रावायलेट। उससे बड़ी विजिबल लाइट, ठीक है, विजिबल लाइट भी इसके अंदर नहीं है। उससे बड़ी कौन सी है, इंफ्रारेड, हाँ इंफ्रारेड इसमें है, ये रहा इंफ्रारेड। तो इससे बड़ी वेवलेंथ कौन सी, टेन पावर माइनस फोर, तो ये इसके लिए इंफ्रारेड के लिए ये हो जाएगा। इंफ्रारेड के बाद क्या आ रहा है, माइक्रोवेव, तो इसके बाद माइक्रोवेव, इससे बड़ी वेवलेंथ कौन सी है, टेन पावर माइनस टू, तो ये माइक्रोवेव का ये हो गया। उससे बड़ी यहाँ पे कौन सी है, रेडियो वेव, रेडियो वेव के लिए अब उससे बड़ी वेवलेंथ ये हो जाएगी टेन पावर टू, ये रेडियो वेव। देखिए यहाँ पे वेवलेंथ की वैल्यू आपको भले याद नहीं हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आपको सीक्वेंस पता है किस ऑर्डर में आती है तो आप उससे भी आपने इस क्वेश्चन को चेक कर लिया किस तरह से अपन देखते हैं कौन सी वेव किसके अकॉर्डिंग हो रही है, क्या उसकी मीटर वेवलेंथ है। ओके, तो उसमें आप देखते हैं कौन सा आंसर मैच कर रहा है। वहां पे एएम वेव मतलब रेडियो वेव के लिए कौन सा है, टेन पावर टू मतलब सेकंड, तो ए के लिए सेकंड कौन सा आ गया, थर्ड ऑप्शन, ठीक है। तो इस तरह अपन देखते हैं ए के लिए सेकंड, बी के लिए हो जाएगा थर्ड, सी के लिए हो जाएगा फोर्थ, ठीक है, एंड डी के लिए फर्स्ट। इस तरह अपन ने फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व कर लिया, ठीक है। चलो अब आते हैं इस पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे दो जो आप, आपको मैंने स्पेक्ट्रम समझा है कि डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में आपने डिवाइड किया हुआ है, x ray, gamma rays, microwave वगैरह, इन सभी की जो बेसिक प्रॉपर्टीज हैं ये भी आपको याद होनी चाहिए। आपको इजीली एनसीईआरटी में पूरी सारी जितनी वेव्स हैं, जितने भी पार्ट्स अपन दिखा रखे हैं, इनकी क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं, किस किस तरह से प्रोड्यूस होती हैं, ठीक, कहाँ कहाँ इनका यूजेस होता है, ये सारी लिस्ट आपको मिल जाएगी। तो एक बार उसको आप रीड कर लें शॉर्ट में और आप उसके फिर यूजेस देख सकते हैं क्या क्या है। तो उसके अंदर बच्चों यहाँ पूछा है माइक्रोवेव के बारे में। जो माइक्रोवेव ओवन होता है, आपने सब देखा होगा, माइक्रोवेव ओवन के अंदर हम देखते हैं इजीली कोई प्लास्टिक कंटेनर के अंदर हम यहाँ पे कोई फूड रखते हैं और उस माइक्रोवेव को ऑन करते हैं तो फूड गर्म हो जाता है, ठीक है। तो हम किसी बिना किसी फायरिंग के उसको हमको फूड को गर्म कर लेते हैं, बिना किसी या आग जलाए आराम से फूड गर्म हो जाता है। तो यहाँ पे हम देखें माइक्रोवेव में ऐसा होता क्या है कि जिसके अंदर इजीली अपन केवल स्विच ऑन करते हैं, अंदर ही अंदर ऐसा क्या होता है कि यहाँ पे फूड गर्म हो गया है, ठीक है। तो उसका रीजन क्या है, क्या देखियो अपन ने कोई भी फूड हो, फूड के अंदर बच्चों वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं, क्योंकि कोई भी फूड हो, चाहे वाटर ही क्यों ना हो, चाहे वाटर हो चाहे वेजिटेबल हो, तो उस फूड के अंदर जो नमी होती है, मॉइस्चर होती है, मतलब वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं। अब वाटर मॉलिक्यूल्स के जो मॉलिक्यूल्स हैं बच्चों, मॉलिक्यूल्स अपनी पोजीशन पे ऑक्सीडेट करते रहते हैं, वो अपनी पोजीशन पे ऑक्सीडेट करते रहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे उस पे माइक्रोवेव जब हम इंसिडेंट करते हैं, माइक्रोवेव की फ्रीक्वेंसी भी अगर उसके ऑक्सीलेशन फ्रीक्वेंसी के इक्वल है तो उससे क्या होता है, उसमें रेजोनेंस हो जाता है, जिससे उसके एम्पली ठीक ऑक्सीलेशन का एम्पलीट्यूड इंक्रीज हो जाता है। तो ऑक्सीलेशन का एम्पलीट्यूड इंक्रीज हो जाने की वजह से वो पार्टिकल गर्म हो जाता है, ठीक है। तो यही बेसिक प्रिंसिपल यहाँ पे इसमें यूज किया जाता है। तो कुछ नहीं करना होता, जो माइक्रोवेव में हम जो फूड है उसके अंदर वाटर मॉलिक्यूल्स अपनी पोजीशन पर ऑक्सीडेट कर रहे हैं, केवल उस पर हम सेम फ्रीक्वेंसी की वेव्स इस पे अप्लाई करते हैं ताकि यहाँ पे पार्टिकल का एम्पलीट्यूड इंक्रीज हो जाए, ठीक है, ऑक्सीडेशन एम्पलीट्यूड इंक्रीज हो जाए, जिससे रेजोनेंस की वजह से यहाँ पर हम देखें उसमें हीट प्रोड्यूस होगी, मतलब क्योंकि एम्पलीट्यूड इंक्रीज हो गया। आप जानते हैं पार्टिकल का एम्पलीट्यूड इंक्रीज क्यों होता है, due to temperature, surrounding temperature. तो हमने उसका मॉलिक्यूल का ऑक्सीलेशन राइज कर दिया है तो अपने आप इसका टेम्परेचर राइज हो गया, because amplitude is depend on temperature, ठीक है। तो यहाँ पे क्या जाएगा सर, तो मुझे heat up the food items containing water molecules most efficiency is, ठीक है। तो यहाँ पे इसका रीजन क्या है, यहाँ पे इसके अंदर देखिए माइक्रोवेव, माइक्रोवेव में जो आवृत्ति है जल के अणुओं की अनुनादी आवृत्ति के सदृश होती है, मतलब इसकी इक्विवेलेंट होती है। The frequency of microwave must match the resonant frequency of the water molecules, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग हम ये टिक कर सकते हैं। ये सारी छोटी छोटी प्रॉपर्टी मिल जाएंगी आपको, ठीक है, एनसीईआरटी के अंदर या कोई भी अच्छी स्टैंडर्ड बुक आप यूज करेंगे, जैसे कि अगर आप यहाँ पे यूज कर रहे हैं जो भी स्टैंडर्ड बुक, जैसे कि हम यहाँ पे जो रेफर करते हैं बच्चों के लिए, तो अपने मॉडल को भी रेफर करते हैं, ठीक है, और साथ में यूनिवर्सल जो गाइड है उस यूनिवर्सल गाइड के अंदर भी आपको पूरी लिस्ट दे रखी है, ठीक है, एक टेबल दे रखी है, तो आप उस टेबल के अकॉर्डिंग इन सभी प्रॉपर्टी को समझ सकते हैं। ओके, चलो आगे आते हैं इसके अंदर नेक्स्ट। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है। अब दो बच्चों इसमें जो नेक्स्ट अब तीन चार क्वेश्चन अपन देख रहे हैं, सारे के सारे क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है और सारे सेम पैटर्न पे हैं। वो पैटर्न क्या है हल्का सा आपको चलो समझा दूं। पैटर्न इस तरह से देखिए, यहाँ पे इसमें ये जो ईएम वेव है, ईएम वेव ये एक्स एक्सिस, ठीक है, ये वाई एक्सिस एंड ये जेड एक्सिस, ठीक है, X axis Y axis Z axis. इसमें <clears throat> ईएम वेव की वेलोसिटी अगर मान लो इस तरफ है वी वेक्टर, वी वेक्टर इस तरह से, तो इलेक्ट्रिक फील्ड बच्चों यहाँ पे इसमें ये वाई एक्सिस के अलोंग इलेक्ट्रिक फील्ड के वाइब्रेशन होते हैं, वाई एक्सिस के अलोंग, एंड जेड एक्सिस के अलोंग होते हैं मैग्नेटिक फील्ड के वाइब्रेशन टुवर्ड्स जेड एक्सिस।
जेड एक्सिस, ये मैग्नेटिक फील्ड, ये ई वेक्टर एंड ये बी वेक्टर, ठीक है। तो इस तरह से आप देखते हैं यहाँ पे जो फॉर्मूला होता है इसमें, ये होता है formula V vector is equal to V vector, या चलो पहले वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड अपन देख लें। मैग्नीट्यूड <clears throat> देखिए, मैग्नीट्यूड यहाँ जो मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड ये होता है इसका magnitude V is equal to magnitude of velocity, magnitude velocity v is equal to होता है E अपॉन बी के equal, magnitude v is equal to E upon B, ठीक है। ये तो इसका मैग्नीट्यूड है। और जो डायरेक्शन है वेलोसिटी, देखिए गौर से, यहाँ पे वेलोसिटी टुवर्ड्स एक्स एक्सिस से, अगर फिंगर्स को अपन देखिए तो गौर से फिंगर्स को ई से बी रोटेट करें, ई टू बी रोटेट करेंगे इस तरह से, तो थंब आ रहा है इस तरफ वेलोसिटी के along, means direction of velocity is towards E cross B, मतलब वेलोसिटी की डायरेक्शन जो है, वेलोसिटी की डायरेक्शन किस होती है, वी की डायरेक्शन ये E vector cross B vector के अलोंग होती है, E vector cross B vector के along direction of velocity vector, ठीक है, E vector cross B vector के अलोंग इसकी डायरेक्शन है, ठीक है। तो अगर इसका अपन वेक्टर फॉर्म में लिखना चाहें तो वेक्टर फॉर्म में क्या लिखेंगे, देखिए आप इसकी डायरेक्शन को पहले सेटिस्फाई करें तो हम लिख दिया E vector cross B vector, but इसका जो मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड तो ई अपॉन बी के इक्वल है, तो एक काम करें यहां से हम डिवाइड कर दें बी स्क्वायर से, तो देखिए एक बी से एक बी कैंसिल हो जाएगा तो ई अपॉन बी बन गया, मतलब मैग्नीट्यूड भी सेटिस्फाई हो गया एंड डायरेक्शन भी हम देख रहे हैं वी वेक्टर किसके अलोंग है, E vector cross B vector के अलोंग, तो डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी होगी, तो ये मैग्नीट्यूड का फॉर्मूला हो गया, ठीक है। और यहाँ पे हम देख रहे हैं ये हो गया वेक्टर फॉर्म में फॉर्मूला, ठीक है। तो जो वैक्यूम में जो वेलोसिटी होती है, वैक्यूम में जो वेलोसिटी है, ये वेलोसिटी होती है सी के इक्वल इन वैक्यूम, ठीक है। तो वैक्यूम में ये वेलोसिटी सी के इक्वल होती है, जिसकी वैल्यू होती है three into ten power eight metre per second, three into ten power eight metre per second ये वेलोसिटी होती है, ठीक है। अब अगर आपको क्वेश्चन के अंदर यहाँ पे E and B sorry E and B की आरएमएस वैल्यू दे रखी है, तो इसको अपन ये भी लिखते हैं E RMS upon B RMS, ठीक है, वेलोसिटी की वैल्यू। और अगर क्वेश्चन में आपको इनकी पीक वैल्यूज दे रखी है, क्योंकि बेटा ये ऑसिलेशन कर रहे हैं, तो ई एंड बी दोनों किस फॉर्म में, यहाँ पे साइन वेव की फॉर्म में, देखो आप ये कह सकते हैं ई इज इक्वल टू, ये ई इज इक्वल टू क्या है, E naught sine omega T, इस तरह से वाइब्रेट हो रहा है। एंड ये बी है, ये भी हम देख रहे हैं B naught sine omega T की फॉर्म में वाइब्रेट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपको आरएमएस वैल्यू दे रखी है तो E RMS upon B RMS कर दीजिए, और अगर आपको मान लो ये वैल्यू दे रखी है पीक वैल्यूज, तो हम इसको E naught upon B naught भी कर सकते हैं, E naught upon B naught, ठीक है, वेलोसिटी, ठीक है। तो वैक्यूम अगर आपसे कहा जाए कि सराउंडिंग वैक्यूम है उसमें ईएम वेव प्रोपोगेट हो रही है, तो इस वेलोसिटी को अपन सी ले लेंगे, ठीक है। और कोई अदर मीडियम है, other medium just like water, glass, ठीक है, कोई अदर मीडियम है तो उसमें वेलोसिटी we लेंगे, ना कि सी लेंगे, क्योंकि वेलोसिटी इन अदर मीडियम जो होती है वो सी अपॉन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होती है, मतलब अदर मीडियम में जो वेलोसिटी है वो वैक्यूम से थोड़ी लेस होती है, वैक्यूम में वेलोसिटी जो सी है उससे लेस होती है, ठीक है।
चलो अब देखें क्वेश्चन क्या कह रहा है। यहाँ बच्चों इस क्वेश्चन में कह रहा है कि <clears throat> in an EM wave in free space the root mean square value of electric field is E R M S equal to 6 volt per metre, the peak value of magnetic field, ये आपको फाइंड करना है। तो बच्चों यहाँ पे इसमें क्लियर बोल दिया है इसने फ्री स्पेस, तो फ्री स्पेस मतलब वैक्यूम, मतलब यहाँ पे वेलोसिटी क्या लेनी है आपको, सी लेनी है। तो आप देखिए C is equal to, C is equal to, अभी आप बताया मैंने C is equal to यहाँ पे क्या होता है, E naught upon B naught, okay, E naught upon B naught. तो यहाँ से हमें क्या निकालना है, peak value of magnetic field. तो B naught is equal to क्या आएगा बेटा, B naught is equal to E naught upon C, okay, B naught is equal to E naught upon C ये हो जाएगा। अब यहां से इसमें E naught upon C, E naught, देखिए ई की आरएमएस वैल्यू दे रखी है, आरएमएस वैल्यू को अगर अपन रूट टू से मल्टीप्लाई कर दें तो क्या बन जाती है, peak value, because RMS value is equal to peak value upon root two. तो पीक वैल्यू जाएगी root two into V RMS, ठीक है, तो root two into E RMS, तो root two into E RMS, RMS मान कितना है इसका, 6 वोल्ट पर मीटर, अपॉन में सी आप जानते हैं थ्री इंटू टेन पावर एट होता है, ये रख दिया अपन ने, तो 3 से 6 ये कट जाएगा 2 टाइम्स, ठीक है, तो 2 और ये रूट टू की वैल्यू होती है 1.414, तो यहाँ पे लगभग 2.8 के समथिंग वैल्यू जाएगी, और इंटू टेन पावर माइनस एट, तो 2.8 समथिंग इंटू टेन पावर माइनस एट। तो देखिए कौन सा ऑप्शन है इसके अंदर, ये रहा फर्स्ट ऑप्शन 2.83 इंटू टेन पावर माइनस एट टेस्ला, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं इस तरह से यहाँ बच्चों उसमें ये ईएम वेव का बेसिक कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे velocity, electric field and magnetic field में क्या रिलेशन है ये आप देख रहे हैं, ठीक है। चलो काफी अच्छा रिलेशन है बच्चों, क्योंकि इसी पे क्वेश्चन आते हैं मेनली। आप देखेंगे अगले 3-4 क्वेश्चन देखेंगे सारे के सारे इसी पूछे गए, बिल्कुल सिंपल सिंपल से क्वेश्चन। चलो आते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए क्वेश्चन क्या है नेक्स्ट, देखिए <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है EM wave is propagating in a medium with velocity v vector equal to v i cap, मतलब वेलोसिटी की डायरेक्शन आपको आई कैप के अलोंग दे रखी है। The instantaneous oscillation electric field in this EM wave of this EM wave is along y axis. Electric field की डायरेक्शन y axis के अलोंग है। The direction of oscillating magnetic field EM wave will be. तो अभी आपको समझाया था बेटा मैंने इस तरह से, यहाँ पे ये देखिए ये, ये x axis, y axis, z axis, ये x, y and ये z। इस x axis के अलोंग यहाँ पे डायरेक्शन किसकी हमें दे रखी है, वेलोसिटी की, ठीक है, ये डायरेक्शन वेलोसिटी की दे रखी है, ठीक है, x के अलोंग, क्योंकि आई कैप लगा हुआ ना, ये आई कैप मतलब वेलोसिटी x axis के अलोंग है, ठीक है, एंड इलेक्ट्रिक फील्ड है y axis के अलोंग, इस तरह से इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे y axis के अलोंग है, इलेक्ट्रिक फील्ड ई वेक्टर। तो देखिए अब मैग्नेटिक फील्ड किधर होगा, मैग्नेटिक फील्ड इसके परपेंडिकुलर, तो इस डायरेक्शन होगा मैग्नेटिक फील्ड, ये इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड क्यों होगा इस तरह बेटा, देखो ये आपको डायरेक्शन समझाई थी मैंने, बी वेक्टर की डायरेक्शन क्या होती है, ई क्रॉस बी के अलोंग, तो ई क्रॉस बी करेंगे तो आप देखिए थंब को, फिंगर को ई से क्रॉस बी करिए तो आराम से थंब फिंगर्स को ई से बी घुमा रहे हैं, थंब किधर आ रहा है, वेलोसिटी के अलोंग, मींस मैग्नेटिक फील्ड किस डायरेक्शन में होगा, प्लस जेड एक्सिस के अलोंग, तो क्या जाएगा answer, plus Z axis, plus Z direction. Okay, चलो अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, वो भी देखिए इसी टाइप का क्वेश्चन है।
For a plane EM wave propagating in x direction, ठीक है, वेलोसिटी आपको एक्स डायरेक्शन दे रखी है यहां भी, ठीक है, which of one of the following combination gives correct possible direction of electric field and magnetic field respectively. तो देखो बच्चों यहाँ पे इसके अंदर अभी आपको समझाता है वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या होती है, ई क्रॉस बी के अलोंग, ठीक है। तो वेलोसिटी की डायरेक्शन जो है ई क्रॉस बी के अलोंग होती है, डायरेक्शन ई क्रॉस बी के अलोंग, ई क्रॉस बी के अलोंग डायरेक्शन, ठीक है। डायरेक्शन जो है ये होती है ई क्रॉस बी के अलोंग होती है, इसकी डायरेक्शन ई क्रॉस बी के अलोंग, ठीक है। तो आप यहां से दो एक दो तरीके सॉल्व करने के इस क्वेश्चन। एक तरीका तो ये, ये इसमें एक आपको दे रखा है, इसमें एक ये रखा ई वेक्टर और एक दे रखा है इसके अंदर ये बी वेक्टर, ये ई वेक्टर और ये बी वेक्टर है, बीच में कोमा लग रहा है ये, ठीक है। तो इनको क्रॉस करिए सभी को, इसको इससे क्रॉस करिए, इसको इससे क्रॉस करिए, सबको क्रॉस करिए। तो देखिए जो क्रॉस करने पे जो डायरेक्शन आ रही है वो आनी चाहिए आई कैप के अलोंग, मतलब आंसर आई कैप के अकॉर्डिंग होना चाहिए, तो वो आंसर करेक्ट हो जाएगा। एक तरीका तो ये, दो तरीका ये कि यहाँ पे अपन देखें बच्चों इसमें <clears throat> जो E vector and B vector है, दोनों क्या होते हैं, परपेंडिकुलर, डायरेक्शन परपेंडिकुलर होती है, तो इनका डॉट प्रोडक्ट क्या होना चाहिए, zero. E vector dot B vector क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, डॉट प्रोडक्ट जीरो। तो आप ये भी कर सकते हैं, इनमें चेक करके देखिए किनका डॉट प्रोडक्ट जीरो आ रहा है, वो आंसर है, ठीक है। बट दोनों में से ज्यादा करेक्ट बेटा मैं वो Best मेथड ये है, V vector direction E cross B के अलोंग होनी चाहिए, क्योंकि हो सकता है डॉट प्रोडक्ट तो एक से ज्यादा ऑप्शन के अंदर भी जीरो मिल जाए, ठीक है। लेकिन फिर भी हम देखें अगर मान लो एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें डॉट प्रोडक्ट जीरो आ रहा है तो टिक कर सकते हैं अपन। मान लो ऐसे एक से ज्यादा ऑप्शन आ रहे हैं जिसमें डॉट प्रोडक्ट जीरो है तो, तो फिर ये मेन मेथड है इसी ई क्रॉस बी के अलोंग हमें निकालनी होती है डायरेक्शन, मतलब E vector cross B vector करिए, होता है ना आपके पास डिटर्मिनेंट मेथड, सारणिक विधि, डिटर्मिनेंट मेथड से हम वेक्टर प्रोडक्ट कर सकते हैं, तो वही वेक्टर प्रोडक्ट आपको करके देखना है, ठीक है। चलो मैं तो आपको सेकंड मेथड समझा दूं, ई डॉट बी जीरो होना चाहिए। देखिए यहाँ पे डॉट कैसे करते हैं, पहले फर्स्ट वाले ऑप्शन में आप देखें, फर्स्ट वाले ऑप्शन में यहाँ पे इसमें माइनस जे को माइनस जे से करिए, कितना हो जाएगा, प्लस वन। फिर प्लस के को कैसे करेंगे, क्या हो जाएगा, <clears throat> माइनस वन, तो कितना हो गया, आगे नहीं आगे जीरो, तो फर्स्ट में जीरो बन रहा है प्रोडक्ट। सेकंड वाले ऑप्शन में देखें, सेकंड वाले में प्लस जे माइनस जे करेंगे तो माइनस वन आ जाएगा, फिर प्लस के माइनस के करेंगे तो माइनस वन, तो ये जीरो नहीं आया, ठीक है, it is not equal to zero, तो माइनस टू बन रहा है, ठीक है, मतलब it is not equal to zero, ये जीरो नहीं आ रहा, ठीक है। थर्ड वाले में अपन देखें, <clears throat> थर्ड वाले ऑप्शन में यहाँ पे माइनस इंटू माइनस करेंगे तो प्लस वन हो जाएगा, प्लस वन, क्योंकि जे को जैसे करते हैं के को कैसे करते हैं ना, तो यहाँ पे के को कैसे करिए प्लस वन, तो ये भी हम देख रहे हैं it is not equal to zero, ये भी जीरो के इक्वल नहीं आ रहा, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन देख लें, फोर्थ ऑप्शन में, फोर्थ ऑप्शन में यहाँ पे देखिए जे को जैसे करेंगे वन, ठीक है, के को कैसे करेंगे वन, तो यहाँ भी हम देख रहे हैं नॉट इक्वल टू जीरो, तो जीरो केवल किसमें आ रहा है, फर्स्ट ऑप्शन में आ रहा है, ठीक है। तो हम देखते हैं आंसर क्या जाएगा इसका, फर्स्ट, ठीक है, ऐसे अपन सॉल्व कर सकते हैं। चलो अब आते हैं आगे इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्स में The ratio of magnitude of magnetic field and electric field intensity of a plane EM waves in free space is, तो देखो यहाँ पे जो फॉर्मूला होता है, देखो बच्चों velocity in free space, velocity in free space की जो वैल्यू होती है, अच्छा यहाँ पे देखो वेलोसिटी इन फ्री स्पेस जो होता है c is equal to, velocity in free space means velocity in vacuum ये होता है c is equal to one upon under root of epsilon naught mu naught, ठीक है, ये होता है। एंड बच्चों velocity in other medium, velocity in other medium ये होता है formula one upon under root epsilon and mu, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पे दोनों को डिवाइड कर दें, ठीक है, दोनों को डिवाइड कर दें, यहाँ पे मैं निकालूं v upon c की वैल्यू, c upon v, तो उसे बोलते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो देखिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, हाँ पूछा नहीं इस क्वेश्चन में, थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ extra theory. Refractive index, refractive index को मैं अगर n से शो करूं तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आप जानते हैं किसे कहते हैं, velocity in free space upon velocity in medium, this ratio is called refractive index, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे इसमें c अपॉन म्यू करें तो इसमें इसको डिवाइड करेंगे, c अपॉन v कर रहे हैं, c अपॉन v, तो c अपॉन v करेंगे तो ये आ जाएगा result root of epsilon mu upon epsilon naught mu naught, okay. अब देखिए ये जो रेशो है क्या बन जाएगा, इसे बोलते हैं ई मतलब एप्सिलॉन अपॉन एप्सिलॉन नॉट, ये जाता है एप्सिलॉन आर मतलब रिलेटिव परमिबिलिटी, ठीक है, रिलेटिव परमिटिविटी। और यहाँ पे देखिए इसमें म्यू अपॉन म्यू नॉट ये जाता है म्यू आर, म्यू आर, ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला हो गया, क्लियर। तो यहाँ से अगर अपन एक तो ये फॉर्मूला, यहाँ से अगर वेलोसिटी अगर देखना चाहें तो velocity v is equal to, velocity v is equal to क्या जाएगा, velocity v is equal to c upon under root of epsilon r into mu r. Velocity v is equal to c upon root epsilon r mu r, ऐसा अपन फाइंड करते हैं velocity in any medium, okay. चलो अब यहाँ पे क्या पूछा है इसको अपन देखते हैं। इसमें आपसे पूछा है कि ratio of magnitude of magnetic field मतलब B upon intensity of plane electric wave and मतलब magnetic field and electric field, B upon E निकालना है। B अपॉन ई आपसे पूछ रहा है क्या होगा, B अपॉन ई की वैल्यू ये आपसे पूछा है B अपॉन ई क्या होगा। तो बच्चों अभी आपको बताया था मैंने C is equal to मतलब velocity is equal to velocity in free space, C is equal to क्या होता है E upon B, C is equal to E upon B। तो यहां से B upon E is equal to B upon E is equal to क्या आएगा वन अपॉन सी, ठीक है। यहाँ पे ये आ जाएगा B upon E is equal to one upon C, तो इसके अकॉर्डिंग तो आंसर क्या आ गया फोर्थ, ठीक है।
ये चीज आपको मैंने एक्स्ट्रा समझा दी, अभी आगे काम में आएगी, ठीक है। तो ये चीजें बेसिक चीजें पत-, पता होनी चाहिए। तो चलो अब देखते हैं आगे अगला क्वेश्चन। यहाँ तो खैर ये क्वेश्चन तो केवल सिंपल इतना सा था जो अभी अपन ने पहले पढ़ा उससे रिलेटेड, ठीक है। और ये चीज थोड़ी एक्स्ट्रा है, ये भी आगे थ्योरी में काम आएगी, न्यूमेरिकल सॉल्व में काम आएगी, तो ये भी हमें पता होनी चाहिए, ठीक है। चलो अब आते हैं इस पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। <clears throat> देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है magnetic field of EM wave is given by this, then the associated electric field will be. तो इलेक्ट्रिक फील्ड अभी अपन देख रहे हैं बच्चों, यहाँ पे, यहाँ पे electric field and magnetic field के लिए जो फॉर्मूला होता है V is equal to, V is equal to क्या लिखते हैं, V क्या कहते हैं, C is equal to, ठीक है, C is equal to free space की बात करें तो C is equal to क्या लिखा था अपन ने, E upon B, C is equal to E upon B। तो यहां से हमसे पूछ रहा है किसकी वैल्यू, इलेक्ट्रिक फील्ड की। तो यहां से बेटा electric field is equal to क्या जाएगा, C into B, या E वेक्टर कर दें तो C into B vector. तो C तो कितना है बेटा, C तो होता है three into ten power eight, and magnetic field ये आपको दे रखा है three into ten power minus eight, ठीक है, कॉस ऑफ दिस वैल्यू, ठीक है। तो यहां से अपन देखें इसके अंदर ये टेन पावर एट से टेन पावर माइनस एट तो कट गया, कितना आ गया थ्री थ्री जा नाइन कॉस, कॉस और जो ब्रैकेट में वैल्यू है ये अपन देख लेंगे। तो कौन सा ऑप्शन है इसे नाइन कॉस, ठीक है, तो ये आ गया रिजल्ट nine cos one point six into ten power three x, ठीक है, plus forty eight into ten power ten T K cap volt per metre, ठीक है। के कैप क्यों, क्योंकि इसकी डायरेक्शन जो है, इसकी डायरेक्शन होती है मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर होती है, तो मैग्नेटिक फील्ड के परपेंड होने की वजह से यहाँ पे इसमें क्या आएगा, के कैप। ध्यान रखें यहाँ पे इसमें जे कैप है, यहाँ पे के कैप, क्यों, क्योंकि इसकी डायरेक्शन है परपेंडिकुलर होती है, ठीक है। तो E vector and B vector same direction नहीं होते, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसको ये लिखना पड़ता है कि एक्चुअल में C vector cross B vector के अकॉर्डिंग ये बनती है डायरेक्शन इसकी, सी क्रॉस बी, ठीक है। तो इस तरह से अपन ये अपन कह सकते हैं इसको, ठीक है। चलो अब आते हैं इस पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अच्छा एक चीज और पहले बच्चों, यहाँ पे इसमें जो डायरेक्शन है ये E vector direction C cross B नहीं, ये क्या होती है, ये होती है बी क्रॉस सी होती है। वेक्टर फॉर्म में लिखें तो बी क्रॉस सी होती है, बी क्रॉस सी, ठीक है, सी क्रॉस बी नहीं, वो तो गलत दिया, बी क्रॉस सी होती है, तो ये ध्यान रखें, ठीक है। चलो मल्टीप्लाई तो करना ही करना है, लेकिन अगर एक्चुअल में एग्जैक्ट डायरेक्शन को नहीं देखें तो ई वेक्टर होता है B vector cross C vector. क्यों, चलो हल्का सा ये भी समझा दूं, अभी बताया था मैंने, खैर ये भी आपको डायरेक्शन देखी थी अपन इस तरह से, ये जो डायरेक्शन अपन देखिए इस तरह से डायरेक्शन, ये वी वेक्टर मतलब सी वेक्टर एक ही बात है, सी वेक्टर के लो या वी वेक्टर के लो, ये इधर ई वेक्टर, ठीक है, एंड ये बी वेक्टर। तो यहां से आप देखें इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड के अलोंग जो वेक्टर है तो आपको पहले फिंगर्स को ही घुमानी पड़ेगी इस तरह से बी क्रॉस सी। तो आप देखिए fingers B to cross C घुमाएंगे तभी थंब किधर आएगा, ई वेक्टर के अलोंग। तो ई वेक्टर की डायरेक्शन किधर है, B vector cross C vector के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो वेक्टर फॉर्म में लिखते हैं E vector equal to B vector cross C, तो उनको मल्टीप्लाई करने पर ये बन जाएगा और डायरेक्शन किधर आएगी, यहाँ पे के कैप के अलोंग, ठीक है। चलो अब आते हैं इस पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है the ratio of contribution made by electric field and magnetic field component to the intensity of an EM wave is. तो बच्चों इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में अपन जानते हैं, अच्छा वेव किसे कहते हैं? Wave is a propagation of energy in medium. Wave is propagation of energy and momentum in medium is called wave. तो बच्चों यहाँ पे ईएम वेव के अंदर इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक एनर्जी आगे प्रोपोगेट हो रही होती है। तो इस electrical energy and magnetic energy में जो इसकी इंटेंसिटी की वैल्यूज हैं, electrical intensity and magnetic intensity, ये दोनों इक्वल मैग्नीट्यूड की फॉर्म में होती हैं। मतलब जितनी एनर्जी आगे इलेक्ट्रिकल फॉर्म में प्रोपोगेट हो रही है उतनी ही मैग्नेटिक एनर्जी भी आगे प्रोपोगेट हो रही होती है। तो यही आपसे रेशियो पूछा गया है कि जो electrical energy and magnetic energy propagate हो रही है वो किस रेशियो में होती है। तो दोनों जितनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी है उतनी मैग्नेटिक एनर्जी होती है, दोनों सेम अमाउंट में होती है, दोनों की इंटेंसिटी सेम होती है, electrical energy and magnetic energy. तो रेशियो यहाँ पे क्या आएगा इसमें वन रेशियो वन, ठीक है, वन रेशियो वन की फॉर्म में होती है। ओके, चलो अब आए आगे next, next question. Next question, when light propagates through a material medium of refractive index, relative permittivity epsilon r and relative permeability mu r, velocity of light v is given by। देखिए अभी थोड़ी देर पहले समझाया था आपको मैंने, ठीक है। तो जो यहाँ पे वेलोसिटी आएगी v is equal to क्या होता है, velocity v is equal to c upon root of epsilon r mu r। Okay, तो इस तरह से अपन velocity in any medium find कर सकते हैं, ठीक है। चलो अब आते हैं इस पे next question, question number 10। Question number 10 आपसे कहा कि आउट ऑफ फॉलोइंग ऑप्शन, ठीक है, which one can be used to produce a propagating EM wave. तो जो ईएम वेव प्रोड्यूस कैसे करते हैं? ईएम वेव प्रोड्यूस करने के लिए हमें रिक्वायरमेंट होती है ऑक्सीलेटिंग चार्ज की, ठीक है। हमेशा ऑक्सीलेटिंग चार्ज से ईएम वेव प्रोड्यूस होती है। चार्ज, ऑक्सीलेटिंग चार्ज किससे प्रोड्यूस करते हैं बच्चों? Using LC oscillator. LC oscillator से हम प्रोड्यूस करते हैं ईएम वेव। एलसी ऑक्सीलेटर इसे बोलते हैं टैंक सर्किट। चलो आपको हल्का सा हिंट में दे दूं, इस तरह से ये कैपेसिटर सी है, ठीक है, और यहाँ पे ये एक इंडक्टर एल है, इंडक्टर एल, ठीक है। तो ये सी एंड ये एल, ठीक है, सी एंड एल, इस, इसको बोलते हैं टैंक सर्किट और ऑक्सीलेटिंग सर्किट। टैंक सर्किट भी कह सकते हैं इसको एंड ऑक्सीलेटिंग सर्किट भी कह सकते हैं, ऑक्सीलेटर कह सकते हैं, ऑक्सीलेटर। तो इसकी हेल्प से हम प्रोड्यूस करते हैं ईएम वेव्स। तो इसके अंदर सी के अंदर बच्चों यहाँ पे इसके अंदर ईएम वेव प्रोड्यूस होती है, सी के अंदर ईएम वेव्स, ठीक है, ईएम वेव्स प्रोड्यूस होती है, सी के अंदर ईएम वेव्स प्रोड्यूस होती है कैपेसिटर में, ठीक है, जो कि आगे प्रोपोगेट होती है इस तरह से ईएम वेव्स, यहाँ पे इसमें सी में प्रोड्यूस हुई है ईएम वेव्स, ईएम वेव्स, ठीक है, ईएम वेव्स कैपेसिटर प्रोड्यूस होती है। और इस ईएम वेव की जो फ्रीक्वेंसी होती है, ये फ्रीक्वेंसी क्या होती है, F is equal to one upon two pi under root L C, One upon two pi under root L C इस फ्रीक्वेंसी की ईएम वेव्स प्रोड्यूस होती हैं, ठीक है, जो कि आगे प्रोपोगेट हो रही होती हैं, इसे हम बोलते हैं टैंक सर्किट। तो इसमें क्या होता है बेटा, इनिशियल में कैपेसिटर हम फुली चार्ज कर लेते हैं, मतलब इसमें कंप्लीटली एनर्जी कौन सी होती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ठीक है। जैसे इसको हम एल से कनेक्ट करते हैं तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट होती है मैग्नेटिक एनर्जी में, फिर मैग्नेटिक एनर्जी अगेन कन्वर्ट होती है इलेक्ट्रिकल में, फिर इलेक्ट्रिकल वापस कन्वर्ट होती है मैग्नेटिक एनर्जी में। इस तरह से इलेक्ट्रिकल मैग्नेटिक एनर्जी आपस में कन्वर्ट होती है, जिससे इस सर्किट में वेरिएबल करंट फ्लो होती है, ठीक है, वेरिएबल करंट, ठीक है, वेरिएबल करंट फ्लो होती है, ठीक है, क्योंकि कैपेसिटर की बार बार यहाँ पे क्या होती है, चार्जिंग डिस्चार्जिंग, जिससे यहाँ पे वेरिएबल करंट फ्लो होती है, मींस यहाँ पे ऑक्सीलेटिंग चार्ज ऑब्टेन होता है, ठीक है। तो उस ऑक्सीलेटिंग चार्ज की वजह से यहाँ पे इसके अंदर ईएम वेव प्रोड्यूस हो रही होती है। तो क्या आएगा, एन ऑक्सीलेटिंग चार्ज। तो यहाँ पे ऑक्सीलेटिंग चार्ज मतलब यहाँ पे त्वरित आवेश जो है, मतलब यहाँ पे दोलित आवेश, ठीक है, तो यहाँ पे एक्सेलरेटिंग चार्ज के लिए या ऑक्सीलेटिंग चार्ज, इसी वजह से यहाँ पे ईएम वेव्स इसके अंदर प्रोड्यूस हो रही होती हैं, ठीक है। चलो अब आगे आते हैं इसके अंदर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अब जो नेक्स्ट दो तीन क्वेश्चन है बच्चों डिस्प्लेसमेंट करंट पे। डिस्प्लेसमेंट करंट क्या है, चलो इसको हल्का सा आपको आइडिया दूं मैं, डिस्प्लेसमेंट करंट होती क्या है। तो दोस्तों डिस्प्लेसमेंट करंट के लिए देखें, ये कोई कैपेसिटर है, सुनना ध्यान से, <clears throat> ये कोई कैपेसिटर है, ये सी कैपेसिटर सी, ठीक है, इस पे अपन ने ये कोई वेरिएबल सोर्स कनेक्ट कर दिया है, ये एसी या डीसी कुछ भी हो सकता है, एसी और डीसी। अभी तो खैर चलो मैंने एसी दिखा रखा है, ये सॉरी डीसी दिखा रखा है, ये डीसी और एसी कोई सा भी सोर्स है, दिखाने को मैंने भी दिखा दिया डीसी सोर्स बैटरी, यहाँ पे एसी सोर्स भी हो सकता है, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पे इसके अंदर जो ये वायर सर्किट में करंट फ्लो हो रही है इस वायर के अंदर, इसे बोलते हैं अपन conduction current I, conduction current I. इसकी वजह से इसके चारों तरफ बच्चों यहाँ पे इसके अंदर ये मैग्नेटिक फील्ड होता है वायर के चारों तरफ, ठीक है, वायर के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है ड्यू टू दिस करंट, ठीक है। इस कंडक्शन करंट की वजह से इस वायर के चारों तरफ एक मैग्नेटिक फील्ड प्रेजेंट होता है, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड है वायर के चारों तरफ। अब बच्चों यहाँ पे अंदर देखें तो देखिए बच्चों इस कैपेसिटर के अंदर तो यहाँ पे ये जो कैपेसिटर है, इस कैपेसिटर के अंदर तो कोई वायर है ही नहीं, तो इस कैपेसिटर के अंदर तो कोई करंट होनी नहीं चाहिए, इस कैपेसिटर के अंदर कोई करंट प्रेजेंट नहीं है क्योंकि कोई वायर ही नहीं है, ठीक है, तो इसके अंदर कोई मैग्नेटिक फील्ड भी नहीं होना चाहिए। बट प्रैक्टिकली हमें अंदर मैग्नेटिक फील्ड ऑब्टेन हुआ इसके अंदर, यहाँ पे इसके अंदर भी हमें प्रैक्टिकली मैग्नेटिक फील्ड ऑब्टेन होता है, क्योंकि यहाँ पे हम देख रहे हैं वायर तो है नहीं, तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड तो होना नहीं चाहिए, लेकिन हमें प्रैक्टिकली यहाँ पे एक मैग्नेटिक फील्ड ऑब्टेन हुआ। तो उस मैग्नेटिक फील्ड की प्रेजेंस को एक्सप्लेन करने के लिए हमने अंदर एक वर्चुअल करंट कंसीडर करी, हमने एक धारा, काल्पनिक धारा मानी, उसी काल्पनिक धारा को अपन क्या बोलते हैं, डिस्प्लेसमेंट करंट, विस्थापन धारा, ठीक है। और हमने सोचा कि अंदर कोई करंट फ्लो हो रही है इस तरह से, कोई एक वर्चुअल करंट है जो अंदर से फ्लो हो रही है, ठीक है, इसके अंदर से, <clears throat> उसी करंट को अपन बोलते हैं विस्थापन धारा, डिस्प्लेसमेंट करंट। तो डिस्प्लेसमेंट करंट कोई एक्चुअल करंट नहीं है, ये एक वर्चुअल करंट है to explain magnetic field between plates of capacitor, ठीक है। तो ये अंदर जो हम वर्चुअल करंट क्या है, डिस्प्लेसमेंट करंट आईडी, हमेशा इस आईडी की वैल्यू किसके बराबर होती है, आई के इक्वल, ठीक है, ऑलवेज।
Always I D is equal to I, displacement current and conduction current दोनों सेम होती हैं। आई सी लिख दो या आई लिख दो, एक ही बात है। Current, conduction current and displacement current हमेशा दोनों इक्वल होती हैं। और रही बात कंडक्शन करंट की, इसकी वैल्यू क्या होगी, इसके लिए वैल्यू के लिए तो आपने पूरी कंप्लीट फिजिक्स पढ़ी है। तो जहां भी सर्किट में कैपेसिटर, रेजिस्टेंस वगैरह जो भी कनेक्टेड है, सर्किट में करंट फ्लो ही होती है, वायर में जो करंट है, ठीक है, जो आपने करंट इलेक्ट्रिसिटी के अंदर फाइंड करी है करंट, या आपने इसके अंदर अल्टरनेटिंग करंट वाले चैप्टर के अंदर करंट फाइंड की, वही करंट है आई। किसी वायर में करंट फ्लो हो रही है उसे हम कंडक्शन करंट बोलते हैं। तो इस आई सी से तो आप बेसिकली अच्छे तरह से वाकिफ है ही सही कि कौन सी करंट है, इसकी वैल्यू क्या होती है, ठीक है। तो बच्चों ये तो नॉर्मल करंट है ही सही, आईसी इसके बारे में हमको पता ही है। अब आईसी कैसे कैसे फाइंड कर सकते हैं, देखिए आईसी देखो यहाँ पे इसमें इस पे चार्ज क्या होता है बच्चों, प्लस क्यू, इस पे चार्ज क्या होता है, माइनस क्यू कैपेसिटर पे। अगर ये सोर्स कौन सा है, डीसी सोर्स है, बैटरी है, तो इस आईसी को, इस आईसी की वैल्यू अपन क्या लिख सकते हैं, dQ upon dt, rate of flow of charge, ठीक है, dQ upon dt इससे लिखते हैं आईसी को। कब, अगर यहाँ पे ये डीसी सोर्स है तो, डीसी सोर्स है तो अपन ये लिखते हैं, ठीक है, फॉर डीसी सोर्स, ठीक है, डीसी सोर्स। और अगर बच्चों ये एसी सोर्स है तो एसी के अंदर तो आप देखते ही हैं यहाँ पे I is equal to क्या होता है, V upon Z, V upon Z, I is equal to V upon Z, ये अपन यूज करते हैं फॉर एसी। यही डिस्प्लेसमेंट करंट है, यही क्या बच्चों, कंडक्शन करंट, दोनों की वैल्यू सेम ही होती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताया मैंने विस्थापन धारा, डिस्प्लेसमेंट करंट कुछ भी नहीं है, काल्पनिक धारा है, ठीक है, एक वर्चुअल करंट है, अंदर मैग्नेटिक फील्ड की प्रेजेंस को एक्सप्लेन करने के लिए, समझाने के लिए एक काल्पनिक धारा मानी गई, वर्चुअल करंट, उसी को बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट करंट। डिस्प्लेसमेंट करंट का मैग्नीट्यूड हमेशा किसके बराबर होता है, कंडक्शन करंट के। कंडक्शन करंट नॉर्मल करंट है जो कि हम सर्किट में पढ़ते आ रहे हैं, I is equal to D Q upon D T, अगर सर्किट में डीसी चार्ज, डीसी फ्लो हो रही है तो, और अगर एसी है तो हम V upon Z से अपन देखते हैं, ठीक है। पूरा अपन ने चैप्टर पढ़ा ये अल्टरनेटिंग करंट वाला, उसमें Z, जैसे कि अगर यहाँ पे ये ओनली कैपेसिटर है बच्चों, ओनली यहाँ पे ये कैपेसिटर है, तो इस कैपेसिटर में तो हम क्या करते हैं, ओनली अगर कैपेसिटर तो Z is equal to क्या बन जाता है, XC, ठीक है। अगर ओनली C है तो ओनली बेटा अगर C कनेक्टेड है, ओनली C, तो ये आ जाएगा XC, और अगर R and C सीरीज में कनेक्टेड है तो क्या बन जाता है, R square plus XC square, R square plus XC square बन जाता है X के लिए for R C DC circuit, R C AC circuit, R C AC circuit है तो उस केस में फिर ये बन जाता है, अगर आर भी कनेक्टेड है सर्किट में से यहाँ पे कोई आर भी आपको दे दे कि आर भी कनेक्टेड है तो उस केस में फिर ये बन जाता है। क्लियर। चलो तो यहां से अपन देखें इसके अंदर क्वेश्चन क्या क्या आ रहा है आपसे।
आपसे कह रहा है कि पीपीसी है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, इसकी कैपेसिटेंस दे रखी है 20 माइक्रोफैराड, ठीक है, इसको हम चार्ज कर रहे हैं बाय ए वोल्टेज सोर्स, इस सोर्स से चार्ज कर रहे हैं। Conduction current through connecting wire and the displacement current बतानी क्या होंगी। तो अपन जानते हैं दोनों हमेशा इक्वल ही होती हैं, तो दोनों इक्वल होती हैं, तो इसलिए आंसर या तो यह आएगा जीरो जीरो या आएगा सिक्सटी सिक्सटी, क्योंकि दोनों सेम इसी में ही है। चलो जो भी है देखते हैं क्या आएगा। तो पहले अपन आई फाइंड करें। हमें यहाँ पे बच्चों उसमें देखो आई, आई के बारे में होता है आई इक्वल टू क्या होता है D Q upon D T, D Q upon D T. अब Q is equal to C V, ये आप जानते हैं Q is equal to C into V, तो Q को मैं अगर रख दूं C into V, C into V, तो कैपेसिटर C तो कांस्टेंट है, C ये जाएगा dV अपॉन dt, ठीक है। तो यहां से देखिए C, C की वैल्यू कितना रखा है कैपेसिटर 20 माइक्रोफैराड, तो 20 microfarad 20 into ten power minus six and dV upon dt, तो रेट ऑफ चार्जिंग क्या दे रखी है आपको, ये रही, ठीक है, 3 वोल्ट पर सेकेंड। तो यहाँ पे dV अपॉन dt 3 दे रखा है, तो उसको मल्टीप्लाई करेंगे 3 into twenty sixty, sixty into ten power minus six मतलब 60 माइक्रो एम्पियर। तो 60 माइक्रो एम्पियर, तो कौन सा आंसर आ गया फोर्थ, 60 micro ampere comma 60 micro ampere, ये इसका रिजल्ट आ जाएगा। ओके, चलो अब आते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रिलेटेड है एसी से। जब अभी अपन ने जो क्वेश्चन सोल्व किया प्रीवियस क्वेश्चन, उसमें डीसी सोर्स कनेक्टेड था, तो हमने I is equal to D Q upon D T का यूज किया। अब इस क्वेश्चन में ये एसी सोर्स कनेक्टेड है, ठीक है, तो देखो I is equal to V upon Z की हेल्प लेंगे। Capacitor is connected across a source of voltage V is given by V is equal to V naught sin omega t, ठीक है। The displacement current between the plates of capacitor would be given by, तो बच्चों देखो अब यहाँ पे इसमें, इसमें जो आपको मैंने बताया I की वैल्यू, <clears throat> ओनली कौन कनेक्टेड है, C कनेक्टेड है। I is equal to क्या होगा, V upon Z, तो यहाँ पे V upon XC कर देंगे, V upon XC, ठीक है, V upon XC, ठीक है, करंट के लिए। अब यहाँ पे इसमें देखो, और साथ में बच्चों एक चीज और, फेज डिफरेंस, क्योंकि यहाँ पे जो करंट है ये इक्वेशन की फॉर्म में दे रखी है, आप जानते हैं ये इक्वेशन वोल्टेज की है और यहाँ पे इक्वेशंस करंट की दे रखी है। आपने पढ़ा ही है सर्किट, एसी सर्किट, उसमें अगर ओनली सी कनेक्टेड है, ओनली कैपेसिटर कनेक्टेड है, तो उसके अंदर करंट एंड वोल्टेज में फेज डिफरेंस क्या होता है, पाई बाई टू, ठीक है। मतलब यहाँ पे करंट लीडिंग कंडीशन में होती है, अगर ओनली सी कनेक्टेड है, करंट यहाँ पे पाई बटा दो फेज आगे होती है, करंट लीडिंग कंडीशन में होती है। तो फाई इज इक्वल टू क्या होता है, पाई बाई टू, या कहते हैं माइनस पाई बाई टू होता है, phi is minus pi by two, क्योंकि करंट यहाँ पे लीडिंग कंडीशन में, ठीक है, करंट यहाँ पे लीडिंग कंडीशन में, ठीक है, तो फेज पाई बाई टू होता है। अब यहाँ पे आई अपन फाइंड करें, I is equal to V upon X C, तो V तो कितना यहाँ पे <clears throat> ये रख दिया V नॉट, ठीक है, अपॉन में XC, XC क्या होता है वन अपॉन ओमेगा सी, ये रख दिया XC, और यहाँ पे साइन ओमेगा टी, लेकिन साथ में क्या ऐड कर देंगे, पाई बाई टू ऐड कर देंगे, ठीक है। तो कुछ नहीं किया आपने, जो वोल्टेज है इसमें डिवाइड कर दिया किससे, एक्ससी से, ठीक है, एक्ससी से डिवाइड कर दिया एक्ससी से, और साथ में अंदर फेज एक्स्ट्रा लिख दिया omega t plus pi by two, ठीक है, क्योंकि करंट यहाँ पे लीडिंग कंडीशन में, इसलिए यहाँ पे प्लस पाई बाई टू आ गया इसके अंदर omega t plus pi by two. तो यहाँ से इसको ऊपर ले आएँगे तो क्या आ गया, वी नॉट ओमेगा सी, अब sine pi by two plus theta ये होता है कॉस थीटा, तो कॉस ओमेगा टी, तो वी नॉट, तो कौन सा आंसर आ गया, V naught omega C cos omega t, ये आ जाएगा इसका आंसर फोर्थ, ठीक है। ये जाएगी डिस्प्लेसमेंट करंट, यही डिस्प्लेसमेंट करंट है, यही कंडक्शन करंट है, ठीक है। चलो अब आते हैं इस पे आगे, देखिए next question, question number thirteen. Question number thirteen, इसमें ये भी इस तरह से ही क्वेश्चन आपको दे रखा है, डिस्प्लेसमेंट करंट का जो अपन जानते हैं I is equal to V upon Z, ठीक है, या कहते हैं I is equal to V upon R, उसी पे बेस्ड है ये। देखिए यहाँ पे a hundred ohm resistance and capacitor of hundred ohm reactance are connected in series. अब ये सर्किट कौन सा है, एसी, जिसमें आर एंड सी दोनों कनेक्टेड है सीरीज में, ठीक है। Connected across 220 volt when capacitor is 50% charge, the peak value of displacement current. अच्छा क्या बोल रहा है, peak value of displacement current निकालनी है, मतलब आई नॉट. तो देखिए I naught is equal to क्या लिखेंगे, वी नॉट अपॉन जेड, ठीक है, I is equal to V naught upon Z, ठीक है। तो यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट करंट, तो यहाँ से देखिए V naught, V naught is equal to, देखिए तो आरएमएस वैल्यू आपको दे रखी है, क्योंकि कुछ भी निकाले अपन क्या लेते हैं आरएमएस वैल्यू, तो ये क्या बेटा आरएमएस वैल्यू है, वी आरएमएस, तो वी आरएमएस है, तो इसको अगर अपन मल्टीप्लाई कर दें रूट टू से तो क्या बन जाएगा वी नॉट, तो root two into two hundred twenty, ठीक है। अब Z, Z is equal to होता है under root R square plus X C square, क्योंकि आर सी सर्किट है, आर भी कनेक्टेड है, कैपेसिटर भी कनेक्टेड है, ठीक है, तो under root of R square plus X C square, क्योंकि Z is equal to root of R square plus X C square, तो हंड्रेड स्क्वायर प्लस हंड्रेड स्क्वायर, ठीक है, root of R square plus X C square Z की वैल्यू। तो यहां से देखिए ऊपर तो root two into two twenty है और नीचे यहाँ पे क्या जाएगा hundred root two, hundred root two, तो रूट टू से रूट टू कट गया, कितना आ गया ये two point two ampere, two point two ampere, ये फोर्थ आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे 50% जो चार्ज की इंफॉर्मेशन की इसकी कोई जरूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पे आपको पीक वैल्यू पूछ लिया गया है, इसलिए कितना परसेंटेज चार्ज हुआ है डजेंट मैटर, ठीक है। तो I is not equal to V naught upon Z से ये अपन ने सॉल्व कर लिया, ठीक है।
अब देखिए बच्चों, ये इस पेपर ने 13 क्वेश्चन सॉल्व किए, तो फिर 10 साल में इस पे टोटल 13 क्वेश्चन पूछे गए थे। तो आप देखो लगभग एवरेज हर साल एक क्वेश्चन का एवरेज बन ही रहा है। तो काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और आप देखा दो तीन तरह के क्वेश्चन बनते हैं इसमें खाली, मतलब आप मुश्किल से सीरियसली आप इस टॉपिक को आधा घंटा एक घंटा पढ़ लें तो डेफिनेटली आपका एक क्वेश्चन पक्का करेक्ट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। बिल्कुल नॉर्मल से सिंपल सिंपल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस पे, ठीक है। चलो अब बच्चों ये तो अपन ने इसमें टॉपिक कंप्लीट कर लिया अपना। तो ये अब मैं मानता हूं आपका ये जो टॉपिक है ईएम वेव बढ़िया तरीके से कवर हो गया होगा, ठीक है। आपने देख लिया इस पे कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जितने आए गए थे एग्जाम में क्वेश्चन सारे के सारे अपन ने इस पे डिस्कस कर लिए गए हैं, ठीक है। अब देखो इसके अंदर आगे तो और तो क्वेश्चन है ही नहीं इसके अंदर। देखिए अब ये थोड़ा सा आपको बता दें CLC क्या चीज है, और इसके अंदर बच्चों यहाँ पे आप इसमें जो क्लासरूम कोर्सेज हैं, ठीक है, कहाँ कहाँ इसकी क्लासेस क्लासरूम कोर्सेज हैं, कहाँ कहाँ इसके टेस्ट सेंटर चलते हैं, ठीक है, थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आपको उसके बारे में दे दूं मैं। तो बच्चों देखो यहाँ पे CLC Sikar तो उसका हेड ऑफिस है ही सही, उसके अलावा अलवर जयपुर में भी इसके सेंटर्स हैं, ठीक है। आप जहां पे जिस जगह अप्रोच है आप वहां पे आप CLC का आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हेड ऑफिस में अलवर जयपुर सब जगह इसके सेंटर्स बढ़िया चल रहे हैं। और बच्चों टेस्ट सेंटर, अगर आपको मान लो केवल टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है इसकी, ठीक है, आप किसी अदर इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं, आप केवल इसका टेस्ट टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं, तो टेस्ट सेंटर हमारे यहाँ पे कहाँ कहाँ चलते हैं, कोटा में, बीकानेर, जोधपुर, दिल्ली, हिसार, इन सब जगह टेस्ट सेंटर हैं, ठीक है। अगर आपने सेल्फ स्टडी भी कर रहे हैं, आप केवल चाहते हैं कि केवल CLC की टेस्ट की क्वालिटी को एंजॉय करना चाहते हैं, क्योंकि टेस्ट के CLC के जितने भी टेस्ट होते हैं सारे काफी एक टेस्ट ओरिएंटेड, एक एग्जाम ओरिएंटेड टेस्ट में कराए जाते हैं, ठीक है, तो आप उनको भी यूज कर सकते हैं, इसके आगे ऑनलाइन सॉल्यूशन भी आपको मिलते हैं, ठीक है। तो इस तरह से इन जगह आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, सब जगह कॉन्टेक्ट नंबर दे रखे हैं, आप इन जगह कॉन्टेक्ट करके आपके जो अप्रोच में जो जो जगह है आप वहां पे संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। अब बच्चों इसमें देखिए आगे हमारी अभी टेस्ट सीरीज चल रही है, ठीक है, अभी रिसेंट में टेस्ट सीरीज चल रही है डीटीएस DIAMOND Test Series, ठीक है। इस DIAMOND Test Series का शेड्यूल आपको दे रखा है, जिसमें हमने टोटल 15 टेस्ट कराए जा रहे हैं, ठीक है, जो कि बिल्कुल NEET ओरिएंटेड है, ठीक है, NEET ओरिएंटेड टेस्ट है। पहले तो कुछ टॉपिक टॉपिक वाइज है, उसके बाद यहाँ पे आगे फिर इसके अंदर कंप्लीट सिलेबस के फुल सिलेबस के टेस्ट भी रखे गए, ठीक है, किस किस डेट को टेस्ट है, ठीक है, तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं उसको। चलो आगे देखिए इसके अंदर बच्चों नेक्स्ट इंफॉर्मेशन, नेक्स्ट इंफॉर्मेशन कुछ है ही नहीं, ओके thank you, फिर हम आगे मिलते हैं, ठीक है। अब हमने 17 टॉपिक कंप्लीट कर लिए थे, 18 टॉपिक कंप्लीट हो गए। आगे इसके अंदर जहां तक ये फिजिक्स का कंप्लीट सिलेबस आपने बढ़िया तरीके से पढ़ लिए होंगे, ठीक है, ओके ऑल the Best, बढ़िया तरीके से करिए, ठीक है।